नमस्कार, मैं है रिख आज हम MS Word में Format Pender का यूज़ करना सीखे नहीं Format Pender का काम क्या होता है Format Pender का एप्लिकेशन कब करना चाहिए त्यादिक विसे ओपर प्रैक्टिकल इक्जाम्पल्स के साथ मैं आप यह चीज़े बताना चाहता हूँ देखाए आपने सब्सक्राइब कोई वर्ड टाइप किया जी माइन इंस्टेट आप इसे Format कर लीजिए बोल्ड कर लें फॉंट की एक साइज को आप बढ़ा लीजिए आप कलर एप्लिकेशन इस पर अप्लाई कर सकते हैं उसके बाद अगर आपने कोई दूसरा शब्द लिगना शुड़ू गिया सपोच सुल्तानपूर मैं यह चाहता हूँ कि जी माइन इंस्ट्यूट पर जो Formatting अप्लाई की गई है सेम फॉमाटिंग सुल्तानपूर वाले वर्ट पर भी अप्लाई की जाए तो यह काम आप कैसे करेंगे माउस का पॉइंटर आप जी माइन वर्ट पर रखें पॉइंट करें और आप देखने हैं इस होम टाप के क्लिप बोर्ड ग्रूप में Format पेंटर नाम का ओप्शन मौझूद है जिस पर आपको क्लिक करना है जिस वर्ट पर Formattings को अप्लाई करनी है उस वर्ट पर माउस का पॉइंटर रखते हुए ड्रैग कर दीजिए आपने देखा जी माइन इंस्टूट पर लगाए गई Formattings को हम सुल्तानपूर वर्ट पर अप्लाई कर सकते हैं इसी वर्ट को आप शॉटकट कीबोर्ट की मदद से भी कर सकते हैं कीबोर्ट शॉटकट के थुरू भी कर सकते हैं आप Ctrl-Shift-C को प्रेस करें और जिस वर्ट पर Format पेंटर को अप्लाई करना है Ctrl-Shift-V जैसे आप प्रेस करेंगे आप देखेंगे G-Mind पर अप्लाई की गई Formatting संबंधित वर्ट पर अप्लाई हो गई